बिहार में चुनावी सरगर्मी बढ़ गई है और ऐसे में मेरे साथ चुनाव पर बातचीत करने के लिए हैं आरजेडी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष shivanand tiwari जी। आइए बात करते हैं। सर, अभी क्या माहौल है, क्या देख रहे हैं, महागठबंधन और एनडीए के बीच कैसी लड़ाई देख रहे हैं?
देखिए, हमको तो लग रहा है कि बिल्कुल अप्रत्याशित किस्म का नतीजा आने वाला है। अरे जिस ढंग से पिछड़े समाज की गोलबंदी हुई है, दलित समाज की गोलबंदी हुई है, वो आश्चर्यजनक है। और हम ये नहीं मानते हैं कि सिर्फ ये पार्टियों का कमाल है, बल्कि पिछले कुछ दिनों से भारतीय जनता पार्टी का और दिल्ली की सरकार, नरेंद्र मोदी की सरकार का जो रुख रहा है, जैसे तेरह पॉइंट रोस्टर का मामला आया, या उसके पहले जो है सुप्रीम कोर्ट ने जो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब के अत्याचार निवारण कानून को जो हल्का बनाया था, उसके खिलाफ भारत बंद हुआ। फिर दस परसेंट जो है सामान्य वर्ग के लोगों को आरक्षण मिला। घुमा फिरा के ये सारा फैक्टर जो है पूरे देश भर में जो पिछड़े हैं, दलित हैं, उनके मन में नरेंद्र मोदी सरकार के बारे में शंका जो है उसने प्रकट कर दिया है। और वो असर बिहार में भी हम लोग देख रहे हैं। और उस गोलबंदी का नतीजा है कि जहां आप देखिए, जहां कहीं गलती से टिकट के बंटवारे में कहीं कमजोरी हो गई हो, उस बात तो अलग है, बाकी हर जगह दिखाई दे रहा है कि महागठबंधन आगे दिखाई दे रहा है, जीत तो उसकी दिखाई दे रही है। एक पता से आप जो है शुरू कीजिए बक्सर से लेकर के और चले जाइए अररिया, किशनगंज तक, तो अधिकांश सीटों पर दिखाई दे रहा है कि महागठबंधन का उम्मीदवार आगे है। और जो हम देख रहे थे आज जो है, कल उनका भाषण था प्रधानमंत्री जी का, तेरह मर्तबा उन्होंने हिंदू और हिंदू टेरर शब्द का इस्तेमाल किया। टेलीग्राफ अखबार में हम देख रहे थे, उसमें जेपी यादव ने अलग से उसको दिया है। अब समझ जाइए कि कितनी बेचैनी है। उनको ये लग रहा है कि हिंदू समाज में जो पिछड़ा है, दलित है, ये हमसे नाराज है, हमारे खिलाफ जो है जो गोलबंदी हो रही है उस गोलबंदी में वो शामिल हो रहा है, तो हिंदू के नाम पर हम उसको एकजुट करने की कोशिश करें। हिंदू समाज में जो गैर बराबरी है, हमारे यहाँ जन्मना माना जाता है, माने कौन श्रेष्ठ है, कौन कम श्रेष्ठ है, कौन नहीं श्रेष्ठ है, तो ये जो गैर बराबरी है उसको मिटाने के लिए आप कभी बात नहीं किए। जाति आधार पर जो गैर बराबरी है, भेदभाव है, नहीं किया आपने, उसी का प्रतिफल है ये गोलबंदी। और आप उस गोलबंदी को लांघने के लिए हिंदू हिंदू चिल्ला रहे हैं। हमको नहीं लगता है कि उसका कोई फायदा होने वाला है।
लेकिन कहा जा रहा है कि महागठबंधन के जितने घटक दल हैं, जैसे माझी हैं, उनको तीन सीटें मिली, वीआईपी को तीन सीट मिली, रालोसपा को पांच सीट मिली, लेकिन ज्यादातर सीटों पर पहलवान लालू यादव तय कर रहे हैं।
हमको ऐसा नहीं लगता है, इसलिए उपेंद्र के का मामला है, औरंगाबाद से जो लड़ रहा है उपेंद्र, उपेंद्र मांझी जी का पसंद है।
नालंदा,
नालंदा में संतोष जो है उसका आप कह सकते हैं कि बादशाह प्रसाद जो है वो लालू जी के, के समय एमएलसी थे, तो वहाँ अति पिछड़ा लड़ाना ही था। और जो आप देखिएगा गूगल पर जो कास्ट कंपोजिशन अलग अलग कंस्टिट्यूंसी का दिखाई देता है, उसमें डेढ़ लाख की दो लाख जो है चंद्रवंशी लोगों का संख्या गिना हुआ है, तो उस हिसाब से वो बिल्कुल ठीक है। पिछले बार सत्यानंद शर्मा खड़े थे और सत्यानंद शर्मा महज पाँच हज़ार वोट से हारे और चालीस जगह हेलीकॉप्टर उतारना पड़ा नीतीश जी को। तो इसलिए दिमाग में तय था, लालू जी माने आरजेडी का भी उम्मीदवार होता, अति पिछड़ा वहाँ होता, तो ये पहले से ही तय था। बातचीत हुई, वही होगी जीतन राम मांझी जी से कि हाँ साहब वहाँ अति पिछड़ा लड़ाया जाना चाहिए।
नहीं सर, बागी उम्मीदवार बहुत हैं महागठबंधन में। आप देख लीजिए शकील अहमद जैसे सीनियर नेता कांग्रेस में बागी हो गए हैं, फातमी बगावत कर चुके हैं।
कहाँ बागी हो गए? शकील शकील अहमद का तो हमने नहीं देखा है कहीं से। शकील अहमद का तो आया है कि हम कहीं से चुनाव नहीं लड़ने वाले।
फातमी?
फातमी का आया है, फातमी का आया है, लेकिन फातमी से अब्दुल बारी सिद्दीकी बात कर रहे हैं। हमने भी फातमी से रिक्वेस्ट किया है कि भाई ये वक्त नहीं है कि आप इस तरह से गुस्से का प्रदर्शन करें। लालू यादव ने आपको चार बार पांच बार जो है लड़ाया है, दिल्ली में मिनिस्टर बनाया है। मान लीजिए किन्हीं कारणों से टिकट नहीं मिला तो आप इसका ये मतलब नहीं कि पूंछ पर खड़े हो करके आप जो है मैंने ऑफिशियल कैंडिडेट का विरोध कीजिए और हिंदुत्ववादी ताकतों को का हाथ मजबूत कीजिए, ये अच्छा नहीं है, नहीं शोभा देगा।
तो बगावत जो भी है वो चिंताजनक है ना मान।
नहीं नहीं, हम नहीं चिंताजनक, हम अभी खड़े ही, इसका सवाल ही अभी कहाँ हुआ, अभी तो बातचीत जारी है उनके साथ, हमको लगता है कि वो समझ जाएंगे।
तो आप देख रहे हैं shivanand tiwari जी का कहना है कि महागठबंधन में सब कुछ ठीक है, ऑल इज वेल है और इस चुनाव में एनडीए को कड़ी चुनौती मिलेगी महागठबंधन से।